शिक्षा मंत्री रोहित ठाकुर ने कहा है कि विभाग में शिक्षकों की नियुक्ति का निर्णय पूर्ण मेरिट और विद्यार्थियों के हितों तथा गुणवत्तापूर्ण शिक्षा को ध्यान में रखते हुए लिया जाएगा। उन्होंने कहा कि शिक्षा विभाग के अलावा अन्य सभी विभागों में भी नियुक्तियों में पारदर्शिता सुनिश्चित करना सरकार की सर्वोच्च प्राथमिकता है और इस दिशा में हर संभव प्रयास किए जाएँगे। उन्होंने इस बात का खंडन किया कि सरकार शिक्षा विभाग में अस्थायी शिक्षकों की भर्ती करने जा रही है। शिक्षा मंत्री ने कहा कि विभाग में पिछले कई वर्षों में शिक्षकों की कमी बनी हुई है और सरकार इस समस्या के निवारण के लिए प्रभावी कदम उठाएगी। रोहित ठाकुर ने कहा कि सरकार हिमाचल प्रदेश लोक सेवा आयोग, बैच आधार पर भर्ती, पदोन्नति और स्टाफ के युक्तिकरण के माध्यम से शिक्षकों के रिक्त पदों को भरने के लिए प्रतिबद्ध है, ताकि शिक्षकों की कमी के कारण विद्यार्थियों की पढ़ाई में कोई व्यवधान न हो। उन्होंने कहा कि राज्य के जनजातीय और दूरदराज क्षेत्रों में शिक्षकों के 12,000 से अधिक पद खाली हैं।